नमस्कार, आज आप सभी दर्शकों का AstroEdify पर हार्दिक स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे वक्री शनि के बारे में। आ, ये हमारा इस सीरीज़ का आखिरी वीडियो है आ, जो हमने वक्री ग्रहों के बारे में की है। अभी तक हमने बृहस्पति, बुध, मंगल और शुक्र जब वक्री होते हैं किसी व्यक्ति की कुंडली में तो उनके क्या प्रभाव होते हैं और उनके क्या परिणाम होते हैं उनके बारे में हमने जाना। तो यदि आप उनसे अवगत नहीं हैं तो आप उन वीडियोस को देखें जिसमें मैंने इन सारे ग्रहों के ऊपर चर्चा करी है, जब वो वक्री होते हैं तो क्या परिणाम देते हैं। तो आज हम अपने आखिरी वीडियो के बारे में चर्चा करेंगे। जो आज का विषय है वो है वक्री शनि। तो जब शनि वक्री होता है तो वो कैसे परिणाम देता है उसके बारे में हम जानेंगे। यदि यदि कोई दर्शक हमारे इस वीडियो को इंग्लिश में देखना चाहते हैं तो नीचे दिए हुए लिंक पर जाएं और आप यही पूरा वीडियो इंग्लिश में देख पाएंगे। तो आइए हम अपनी चर्चा को आगे बढ़ाते हैं और जानते हैं वक्री शनि जब होता है कुंडली में किसी व्यक्ति की तो क्या होता है। आमतौर पर लोग जो नाम सुनकर ही भयभीत हो जाते हैं शनि का। तो शनि, मंगल, राहु, केतु, इन सब से हर व्यक्ति परेशान रहता है, हर व्यक्ति डरा रहता है। एक नाम बस सुन लिया इनका ग्रहों का और बस चिंता शुरू। ऐसा नहीं है। यदि ये अच्छे होते हैं ये सारे ग्रह तो इन्हीं ग्रहों में सबसे ज़्यादा शक्ति होती है व्यक्ति को ऊंचे स्थान तक पहुंचाने की, बनिस्बत जो अच्छे ग्रह माने जाते हैं उनके कंपैरिजन। तो ये अच्छे होते हैं तो बहुत अच्छे रिजल्ट्स भी देते हैं। पर आज हम यहाँ शनि के ऊपर बात कर रहे हैं तो शनि के शनि के बारे में भी लोग सोचकर बहुत चिंता में आ जाते हैं कि अरे अब मेरा शनि, एक तो शनि ऊपर से वक्री, अब तो मतलब डबल नुकसान हो गया। ऐसा नहीं होता है, बल्कि ये इकलौता ग्रह है जो वक्री यदि हो तो सबसे अच्छा होता है। यदि जिन भी लोगों की कुंडली जिन भी लोगों की कुंडली में शनि वक्री है तो काफ़ी भाग्यशाली हैं वो लोग जिनकी कुंडली में वक्री शनि है। तो यदि आपकी कुंडली में वक्री शनि है तो उसके परिणाम क्या होंगे उसके बारे में हम जानते हैं। तो पहले जानते हैं कि वक्री ग्रह होता क्या है। वक्री ग्रह, कोई ग्रह हकीकत में कभी वक्री नहीं होता, वो हमारे नज़रिए से हमें लगता है कि वो उल्टी दिशा में घूम रहा है, क्योंकि धरती अपनी धुरी पर घूमती है, पृथ्वी धुरी पर घूमती है, तो थोड़ी समय के लिए वो लड़खड़ाती है, उसे वॉबलिंग बोलते हैं। तो उस वॉबलिंग की वजह से हमें लगता है कि जो ग्रह आकाश में है वो उल्टी दिशा में घूम रहा है। तो हकीकत में ऐसा कोई ग्रह नहीं होता है जो उल्टी दिशा में घूमे, वो हमारे नज़रिए से हमें लगता है कि उल्टा है, तो इसलिए हम उसको retrograde बोलते हैं, अर्थात विपरीत दिशा में घूमता हुआ ग्रह। तो जब कोई भी ग्रह विपरीत दिशा में घूमता हुआ होगा अर्थात वक्री होगा तो वो पृथ्वी के सबसे नज़दीक होता है, सबसे करीब होता है, और उसके जो प्रभाव होते हैं वो भी सबसे ज़्यादा होते हैं दूसरे ग्रहों के मुकाबले। तो अब हम जानते हैं कि वक्री, जब शनि वक्री होगा किसी की कुंडली में तो उसके क्या प्रभाव होंगे, उसके क्या परिणाम होंगे। तो शनि क्या है? शनि वो ग्रह है जो कि हमारे ऊपर किसी चीज़ पर प्रतिबंध लगाता है, हमारे ऊपर प्रतिबंध लगाता है, हमें रोकता है, किसी चीज़ के प्रति विलंब करवाता है और काफ़ी ऐसा ग्रह है जिसको, जो कि हमें एक डिसिप्लिन में लेके जाता है, अनुशासन का ग्रह है। तो यदि जब ये वक्री होता है तो ऐसा क्या होता है कि जब वो वक्री हो तो उसके क्या परिणाम आते हैं सामने। पहला ये है कि जब शनि वक्री होता है तो व्यक्ति को, व्यक्ति की जो सीमाएं हैं वो बढ़ जाती हैं। ये नहीं कि सीमाएं, सीमाओं का जो दायरा है वो छोटा था पहले, अब बड़ा हो जाएगा। अब उसके पास ज़्यादा अवसर मिलने लगेंगे उसको अपने कार्य, काम करने के लिए, अपने क्षेत्र में, अपने व्यवसाय में उसको ज़्यादा अवसर मिलते हैं, जिसकी वजह से वो और उन्नति करता है। तो ये जो आपकी बाउंड्रीज़ होती हैं, लिमिटेशंस होती हैं, उनको तोड़ देता है, बाउंड्रीज़ को तोड़ देता है और आपके लिए जो है एक नया बड़ा क्षेत्र आपको प्रदान करता है अवसरों का, जिससे कि आप आगे बढ़ सकें, प्रगति कर सकें अपने जीवन में। उसके बाद ये व्यक्ति को काफ़ी ज़्यादा उन्नति प्रदान करता है उसके व्यवसाय में, जो उसका प्रोफेशन है, जो जो भी वो कार्य करता है, नौकरी है या व्यवसाय है या बिजनेस है, कुछ भी है, उसमें उसको अन बहुत ही प्रगति तक लेके जाता है, उन्नति कराता है। और ये छोटी मोटी नहीं होती, काफ़ी बड़ी मात्रा में होती है। दूसरा, ये व्यक्ति को काफ़ी ज़्यादा धन और यश की प्राप्ति दे करवाता है। वक्री शनि सबसे ज़्यादा मजबूत होता है यदि वो 18 से 20 डिग्री के बीच में हो, या जब वो 18 से 20 डिग्री के बीच में होगा तो उस वक्त वो सबसे मजबूत स्थिति में होगा, सबसे ज़्यादा वो अच्छे परिणाम देता है उस वक्त, और व्यक्ति को धन और यश की प्राप्ति होती है। ये जैसा कि शनि एक अनुशासन का ग्रह है, इसलिए ये व्यक्ति को एक परफेक्शनिस्ट बनाता है। भले ही कार्य में विलंब क्यों ना हो जाए, पर ये लोग जो भी कार्य करते हैं वो बिल्कुल सटीक होता है, उसमें कोई भी आ, कोई भी फ्लॉ नहीं होगा, कोई भी दिक्कत नहीं होगी उस कार्य में, तो वो पूरा बिल्कुल अच्छे से कार्य करते हैं। और ये व्यक्ति को जिस क्षेत्र में वो कार्य कर रहा है, जो भी उसका प्रोफेशन है, उसकी बहुत ही गहनता से जानकारी प्रदान करता है। मतलब कि जो भी व्यक्ति कार्य कर रहा है उसके क्षेत्र के बारे में उसे काफ़ी ज़्यादा ज्ञान होता है। ख़ास तौर से ये सबसे अच्छा ग्रह माना जाता है जब व्यक्ति व्यवसाय करता है, जब अपना व्यापार करता है, तो व्यक्ति जो है, व्यक्ति को काफ़ी ज़्यादा उन्नति प्राप्त होती है यदि वक्री शनि है तो। और ख़ास तौर से यदि ये दसवें भाव में है या दसवें भाव को देख रहा है या दसवें भाव का स्वामी है तो और भी ज़्यादा अच्छा होता है। उसके बाद ये शनि जो होता है जब वक्री होता है तो शनि जैसा कि लंबी अवधि का ग्रह है, कोई भी लंबी अवधि का कार्य होगा उसको शनि दर्शाता है। इसलिए ये शनि जो है व्यक्ति व्यक्तियों के जो दाम्पत्य जीवन होता है उनमें कभी कोई रुकावट नहीं आती, कोई मतभेद नहीं आते दाम्पत्य जीवन में, जिसकी वजह से दाम्पत्य जीवन कभी टूटता नहीं है, हमेशा एक लंबा दाम्पत्य जीवन देगा और सुखी दाम्पत्य जीवन देगा। क्योंकि ये शनि इस एक लॉन्ग जो रिलेशनशिप होती है उनका कारक है। और शनि जो है जब वक्री होता है तो एक उच्च के शनि के बराबर वो आ, परिणाम देता है, प्रभाव देता है व्यक्ति में। आ, क्योंकि ख़ासतौर से अगर कहें तो उच्च के शनि से भी ज़्यादा, क्योंकि वक्री है शनि और ख़ास तौर से यदि ये आ, केंद्र में या त्रिकोण भाव में बैठा हो, एक अच्छी राशि में हो, जैसे कि मकर राशि में हो या कुंभ राशि में हो या उच्च का हो, तो कहने ही क्या ज़बरदस्त, ये इससे इससे ज़्यादा मजबूत शनि होता ही नहीं। और यदि इसकी डिग्री 18 से 20 डिग्री के बीच में है तो तो बहुत ही मतलब ये बहुत ही मजबूत पोजीशन में है, बहुत ही शानदार पोजीशन होती है इसकी ये। और नवमांश में आपको देखना है कि शनि की क्या स्थिति है। फिर से मैं ये कहूँगा कि शनि कोई भी ग्रह यदि वक्री है तो वो अकेला किसी भी घटना के लिए ज़िम्मेदार नहीं होता, उसके पीछे और भी ग्रह होते हैं जो कि उस घटना को अंजाम देते हैं। तो हमें वो ग्रह भी देखने हैं, वो कॉम्बिनेशंस भी देखने हैं, वो युतियाँ भी देखनी हैं जो हो रही हैं उस घटना के घटित होने में, ना कि सिर्फ एक ग्रह को देख करके हमने ये कह दिया कि मेरे जीवन में ये घटना घटेगी, ऐसा कभी नहीं होगा। वक्री ग्रह जो भी होगा वो उस घटना में होने में अपना योगदान देता है, बढ़ावा देता है, पर अकेले वो जिम्मेदार हो ऐसा कभी नहीं होता। अन्यथा तब तक नहीं जब तक कि वो बहुत ही ख़राब ना हो या बहुत ही अच्छा ना हो। फिर आपको ये नवमांश में भी देखना है कि शनि कैसा, कैसे भाव में है, उसकी वो कमज़ोर स्थिति में है कि मजबूत स्थिति में है, और आपको ये भी देखना है कि वो कौन से नक्षत्र में है, क्योंकि नक्षत्र जैसा होगा वैसा ही जो है परिणाम शनि देगा। और शनि जब वक्री होता है, एक वक्री शनि में वो ताकत होती है जो व्यक्ति को बहुत ही ऊंचाइयों तक लेके जाती है, जिसे हम कहते हैं ना, मतलब शनि राजा बनाता है, वो वाली चीज़ें होती हैं। जब शनि खास तौर से 18 से 20 डिग्री के बीच में हो तो अथाह संपत्ति और अथाह यश प्रदान करता है व्यक्ति को।
आ, अगर आप देखना चाहें तो आप देख सकते हैं, श्री अमिताभ बच्चन जी की कुंडली में है वक्री शनि चौथे भाव में दसवें भाव को देखता हुआ। तो दसवां भाव जो आपका होता है वो व्यवसाय का भाव होता है, करियर का भाव होता है। और वक्री शनि, उनका जो वक्री शनि है वो 19 डिग्री के कुछ 19 डिग्री या 5 मिनट के स्थान पर है, उसकी डिग्रीज जो है वो 19 डिग्री है, तो 18 से 20 डिग्री के बीच में है वो, और केंद्र में है, तो उनके पास अथाह संपत्ति और अथाह यश भी है। तो वक्री शनि जो होता है वो व्यक्ति को काफ़ी ऊंचाइयों तक लेके जाता है। तो आप शनि से डरे नहीं, और ख़ासतौर से वक्री शनि से तो लोगों को और ज़्यादा मदद मिलती है अपने जीवन में आगे बढ़ने के लिए। तो वक्री शनि भले ही विलंब करेगा, विलंब वो करेगा, पर जब देगा तो बहुत ही ज़्यादा मात्रा में देता है, बहुत ही अधिक मात्रा में व्यक्ति को सम्मान प्राप्त होता है, धन प्राप्त होता है और उन्नति करता है व्यक्ति। तो आज हमने जाना कि व्यक्ति की वक्री शनि क्या-क्या परिणाम व्यक्ति की कुंडली में यदि वो हो तो क्या-क्या परिणाम वो देता है उसके जीवन में और उसका क्या रोल रहता है व्यक्ति के जीवन में। तो वो हमने आज उसके बारे में बात की। यदि आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो नीचे दिए हुए सब्सक्राइब बटन पर सब्सक्राइब करें। अपने बारे में कुछ जानना चाहते हैं या ज्योतिष के संदर्भ में कुछ जानना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिखी हुई मेल आईडी पर आप मुझे मेल करें। ज़्यादा जानकारी के लिए आप मेरे Facebook page पर भी जा सकते हैं। और अगले वीडियो में हम आपसे फिर से मिलेंगे किसी दूसरे जिज्ञासु टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और धन्यवाद।